अरे वाह, पापड भी आ गए गर्मा गरम, बेटा अचार भी बहुत तुम भी बैठ जाओ, खाना शुरू करते हैं ममी मुझे अवी भूख नहीं है, मैं बाद में खालूंगी भूख नहीं है क्या मतलब है, बैठो रोज तो तुम साथ ही खाती हो, आज क्या हो गया तुम्हे और तुम्हारे बगार हम लोगों के हलक से खाना उतरेगा क्या अब बैट भी जाओ पापा, बहु नहीं हो मैं आपकी बहु नहीं हो, बेटी हो, पता है चलो बैठ जाओ बैठो बैठो लाओ मुझे तो रवी, खाना खाने से पहले हम लोग प्रात्ना भी कर लेते हैं जी पापा शुरू करते हैं जी आपको सबजी और दूँ? नहीं, थोड़ी सी और एक ही आलू डाला है तुम्हें ये क्या हुआ? इस तरह से मुझे यू बिगाड रहे हो थी माँ ये खाना किसने बनाया? सोनी ने रोज सोनी बना दी है, आज भी उसी ने बनाया क्या हुआ? ये, ये क्या कोई खाना है? इस कानी को जानवर तक ना खाये इंसान कैसे खाये? क्या हुआ क्या? मैं देखता हूँ दाल में हलका सा नमक ज्यादा है और क्या? ज़रा सा नहीं है पापा फूरा का फूरा पैकेट इसमें चाल रखा है ये क्या? अरे? समझाओ इसे कर दिया ना इसने बहू का मूड खराब और खाने का महोल भी इस तरीके से आने की टेबल पर बात करते हैं कितनी बार समझाया है नारास कर दिया ना रवी तुम भी ना इस तरह से डानिंग टेबल पर बिहेव नहीं करते हैं रवी कितनी बार कहा हूँ मैं खाने का पूरा महोल ही बिल्कुल हतम कर देते हो तो बेटा इनसान से कभी कभी भूल हो जाती है ऐसे भूल अगर ये गलती मुझसे हुई होती तो क्या तुम मुझे भी इसी तरह से डाट देते हैं हार अभी बेटे क्या तुम इसी तरह की बाते इसी लहजे में इसी टोन में अपनी मा से भी करते हैं जो तुमने बहु के साथ किया? बोलो, तु मुझे इस तरह से डाट सकते थे? मेरी समझ में नहीं आता तुम्हारी माले हम लोगों के लिए लंबे करहस्त जीवन में नजाने इस तरह की भून सैकड़ो बार किया है क्या कभी हमने तुम्हारी मा से कोई गलत बात, कोई बत तमीजी, कोई यगड़ा क्या है क्या? बताओ ज़र अपने बेटे से कभी नहीं ये क्या कर रहे हैं? बैठो यहां पर आज तुम्हें गौर से देखने का मन कर रहा है ऐसा क्यों? ऐसी क्या खास बात है आज? खास बात यह है कि कुछ दिनों से देख रहा हूँ कि तुम अपने पती का खयाल कुछ ज़्यादा ही रख रही हो वो कैसे? मगर मेरी सहत की वज़ा से हमेशा कुछ ना कुछ भूल जाती हो, मिस कर जाती हो ओ आज तो मैंने सबजी में मिर्ची बहुत जादा डाल दी थी लेकिन आपने तो कुछ कहा ही नहीं, आप तो मुस्कुराते हुए खागे अरे कहते हैं, मुस्कुराने से जो हम खाते हैं, वो सहत को बहुत लगता है लगता है आप मुझसे मुहबब ही नहीं करते हैं आप तो मुझे कभी डाटते ही नहीं है देखो ऐसा है कि जो अपनी बीवी से ज्यादा मुहबबब करते हैं वो अपनी बीवी को भला डाट कैसे सकते हैं आपको कभी गुस्सा नहीं आता अरे गुसा किस बात पर गुसा सिहत के लिए खराब होता है और तुम तो हमेशा सिहत का ख्याल रखती हो पताने आप किस मिट्टी के बने हैं उसी मिट्टी की जिसकी तुम बनी हो हमेशा हस्बेंड एन वाइफ के बीच एक अंडरस्टैंडिन होनी चाहिए रवी इसमें सरासर तुम्हारी गलती है देखो इसी बात को तुम डाटने के बजाए समझा कर भी तु बोल सकते थे है न तुम्हारे इस बेहिवियर से डैनिंग टेविल का माहूल तो खराब हो ही गया और घर का माहूल भी खराब हो गया ये तो तुम्हें सोचना चाहिए न देखो रवी बेटा ये पती-पत्नी का जो रिष्टा होता है न वो रेशम के धागे की तरह नाजुक होता है और इतना ही फॉलात की तरह मजबूत भी समझे बेटे देखो बेटा अब अपने घर के माहूल को वापस नॉर्मल करने के लिए खुशाल करने के लिए सोनी बेटे के पास जाओ उससे एक बार नहीं तीन बार काओ और उसे वापस डानिंग टेबिल पे लेके आओ गलती तुमने की है और माफी भी तुम ही मांगोगे अब जाओ बैठे क्यों गेट अप लेके आओ उसे चाहे तुम्हें तीन बार सौरी कहना पड़े देखा तुमने ये आजकल के बच्चे भी ना सुनिये ना दरसल मेरी ही गलती थी वो मैं किचन में गई कुछ देर पहले मैंने डाल चका मुझे कुछ टेस्ट ही नहीं आया पता नहीं जबान को भी क्या हो गया आजकल कुछ टेस्ट ही नहीं आता और मैंने ना नमक डाल दिया सोनी नमक डालना ही भूल गई थोड़ा चीक हुआ थोड़ा सा और डाल देती हूँ देखिये ना मेरी गलती की वज़े से बहु को डाट पड़ गई ममी पापा इंतेजार कर रहे है चलो अब खाले अब चलोगी या गोद में उठाक ले जाना पड़ेगा मेहने नहीं लगी ये मेरे पाओ में तो चलो ना मुझे नहीं खाना है खाना क्यों? तुमने मुझे डाटा क्यों था? गुस्सा आया तो डाट दिया बात खरत में और गुस्सा क्यों आया था? डाले में नमा क्यों डाला था आपने ज्यादा? मैने तो रोच इतना ही डाला था अच्छा ठीक है मैंने जो किया उसके लिए sorry बोलता हूँ, कान पकरता हूँ, sorry, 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 तीन बार sorry बोलता हूँ, चलो गे एक promise करो, क्या, बोलो न, आइंदा से तो मुझे कभी नहीं डाटोगे ठीक है, मैं promise करता हूँ, आज के बाद से कभी नहीं डाटूँगा, चलो अब, चलो, आज़ो, चलो भी, चलो, चलो अरे, आईए, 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 अब, खड़े ही रहिएगा आप दोनों, बैठिये, खाना आप दोनों का इंतजार कर रहा है भाई, हम लोग भी कभसे भूके बैठे हुए हैं, यहाँ, चलो, शुरू करते हैं, अब, परोसिएगा भी, हाँ भाई, मुझे भूक लगी चली, आप भी खाएए, पापा, रोटी तो दो, और चावल भी दे दो जरा सा, जी, ममा मुझे भी चावल दो, हाँ बेटा, बस, थोड़ा चावल देना, ज्यादा नहीं, और दो, नहीं बस, वाह, आज के खाना खाकर, मज़ा आ गया, क्या खाना बना है, सुनती हो, शकुंतला देवी, हमारी बहू है ना जो ये, सोनी, लाखो मेग, और हमारा बेटा भी तो लाखो मेग है, वो क्या किसी से कम है, सही कहा तो, भगवान न करे, हमारे इस हसते खेलते परिवार को, किसी की नजर लग जाए, हे भगवान, जब तक मैं जिन्दा मेरे परिवार को, इसी तरह, हसता, मुस्कुराता, देखता रहूँ ठीक कहा ना मैंने तुम्हारी लिस्ट बन गई? जी, बस बन गई ठैंक यू बेटा ठैंक यू लिजी तुम्हे बाट जाओ बेटा कुछ बात करनी है बेटा, अगर तुम्हारे ओफिस का काम हो चुका है तो मैं कुछ कहना चाह रहा हूँ जी, पापा जी, बुली न, बुली ये देखो बेटा, आज जो कुछ भी हुआ हमारे घर में वो एक तरह से बहुत अच्छा हुआ आज मैं तुम दोनों के जरिये आने वाले यंग जनरेशन से हर बेटे और बहु से ये कहना चाह रहा हूँ कि अपने बुड़े होते विए माबाप के भावनाओं को भी समझो जब वो बच्चे थे तो माबाप बहुती प्यार से, लाड से उनकी हर जित को पूरा करते थे उन्हें बढ़ा किया, पढ़ाय लिखाया इस काभिल बनाया कि वो अपने पैरों पे हो सके हैं, और जब वो खड़े हो गए मजबूत हो गए और उसके माबाप दिन बदिन बढ़ती उम्र की वज़ा से कमजोर होते गए वीख होते जा रहे हैं अना? जी, धीरे धीरे सभी बाड़ी के सारे पार्स वीख होने लगते हैं हमारे सुनने की शक्ती कम होने लगती है हमारी जबान का टेश चला जाता है धीरे धीरे हम बिलकुल बच्चे के जैसे करने लगते हैं हमारी आदाश कम होने लगती है ऐसे में बच्चों को चाहिए कि वो अपने माबाप को बच्चों की तरह देखभाल करे जैसे हमने कभी उनकी देखभाल की थी यहां तक के इनसान भूलने भी लगता है या दस्ट भी कम हो जाती है हमारे घुटने काम करना बंद कर देते हैं चलने फिरने में दिक्कत होने लगती है तो ऐसे में बच्चों का क्या फर्ज है तो ऐसे में माबाप की सेवा ही बच्चों का फर्ज है बच्चों को भी चाहिए कि अपने माबाप को बच्चे की तरह ट्रीट करें उनकी भावनाओं को समझे किसी भी माबाप को वृद्धा हस्रम जाने की जरुरत नहीं पड़ेगी बेटा प्लीज पापा आप प्लीज ऐसी बातें मत किजिए ऐसा सपने भी नहीं कर सकते हैं और वैसे भी आप लोग मेरे साथ ससुर नहीं मेरे माता पिता के समान है और हम अपने भगवान को भला दूसरे के घर छोगने क्यों जाएंगे हम दोनों को भी तुम दोनों से यही उलीद है बस ऐसा ही हो हमारी यही मेसेज है हर बच्चों तक जाए हर बच्च अपनी माबाप की सेवा भगवान की तरह करे यही मकसद है हमा हमारी यही में जाएंगे